नमस्कार किसान भाइयों, आपके अपने Rochak agriculture YouTube channel में स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे गन्ना बधाई कैसे करनी है और गन्ने की सिंचाई हमको कैसे करनी है कि गन्ना हमारा जो बंधाई कर रहे हैं उसके बाद गिरना नहीं चाहिए। अगर गन्ना गिरता है तो आप लोगों को पता है, जाहिर सी बात है, गन्ने की उपज हमारी कम हो जाती है और उसकी कटाई में भी हम लोगों को काफ़ी दिक्कतें आती हैं। तो वीडियो में हमारे अंत तक बने रहिएगा। अगर अंत तक वीडियो में बने रहेंगे तो आप लोगों को पूर्ण रूप से जानकारी मिल पाएगी। तो आप लोग देख रहे होंगे हमारा गन्ना है जो 5 फीट पे बोया हुआ है, 4 4.5 से या 5 फीट पे है, ये हमको ध्यान नहीं कितने पर बोया हुआ है। इस गन्ने की 2 बंधाई हो गई हैं, यानी कि 2 बंधाई। तो आप लोगों को हम दिखाएंगे इसकी बंधाई कैसे हुई है। अगर आप पूरा विधिवत रूप से इसका देखना चाहते हैं कैसे इसकी बंधाई, तो हमने इससे पहले एक वीडियो अपलोड किया था, उसको जाके आप लोग देख सकते हैं और लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो एक बार हम फिर से आप लोगों को बताते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमारे द्वारा ली गई गन्ने की एक लाइन की एक मुरी, यानी कि जितने गन्ने नीचे से निकल रहे हैं ये सबको एक साथ लेके यहाँ पर नीचे की 4-5 पत्तियाँ लेके उसको यहाँ पे जूने द्वारा कस के बांध दिया जाता है। उसके बाद आपको आस पड़ोस की ये क्यारी, मतलब ये लाइन गन्ने की, एक ये लाइन, एक ये लाइन, दो लाइनों को एक साथ लेके इस प्रकार से बांधना है कि कैंची बंधाई, मतलब कैंची की तरह इसको एक पास करके आप लोगों को बांधना है, इस प्रकार से बांधना है। ये हमारी तीसरी यहाँ पे बंधाई हुई थी। अब उसके बाद तीसरी बंधाई हमारी यहाँ 3-4 फीट पे हुई थी। अब आपको उसके बाद चौथी भी बंधाई कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे हमारी एक बंधाई और हो चुकी है, ये यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। ये यहाँ 1 2 3, ये चौथी बंधाई यहाँ पे हुई है। आपको बंधाई इस प्रकार से करनी है कि गन्ने का जो गोला है यहाँ से आपको नहीं बांधना। कुछ किसान भाई लोग यहाँ से बांध देते हैं तो वहाँ से गन्ना हमारा पतला हो जाता है। आपको गन्ने को बंधाई करनी है कि जो नया उसका गन्ने का गोला निकल रहा है वहाँ से नहीं करनी है, उसके गन्ना जहाँ पे आपका बन चुका है वहाँ से आपकी बंधाई करनी है। तो आप लोगों को विधिवत और जानकारी चाहिए तो दूसरा वीडियो देख सकते हैं। अब हम इस वीडियो में बताएंगे कि अब हमने बंधाई तो कर दी है, बंधाई करने में सिंचाई की प्रॉब्लम रहती है। तो सिंचाई जब करते हैं तो उसमें कुछ किसान भाई लोग होते हैं तो गन्ने को सीधा ही भर देते हैं। हमको सिंचाई गन्ने में कम से मतलब सिर्फ नमी की मात्रा देनी है, नमी बनी रहनी चाहिए, हद से ज़्यादा उसमें पानी नहीं भरना है। तो जैसे कि हमारा ये यहाँ से पानी हमारे टेबल से आ रहा है, इधर हमारा यही 2 या 3 इंच का पानी यहाँ से आ रहा है। ये पानी यहाँ हमारी पाइप लाइन के द्वारा नालियों या मतलब जो नाली गन्ने की नाली है उसी में सीधे जा रहा है। ये देखिए, आपको दिखाते हैं थोड़ा अंदर घुस के। ये सिर्फ आपको पानी नालियों में देना है। इससे हमारा ये होता है कि नालियों में अगर पानी देते हैं तो हमारा जो गन्ना होता है वो उसकी जड़ों तक ही पानी पहुंचता है और उसको पानी मिलता रहता है और नमी मिलती रहती है। और उसके साथ साथ उसकी जो मेड़ होती है ऊपर पानी नहीं पहुंचता, सिर्फ नमी रहती है। ये देखिए यहाँ पे पानी यहाँ तक आया, नमी यहाँ तक बन चुकी है और नमी इसमें बनी हुई है। ऐसा करने से हमारे जो आंधी और हवाएं तेज़ चलती हैं उससे हमारा गन्ना गिरता नहीं है। देख सकते हैं, चाहे जितनी तेज़ आंधी हवा आए तो गन्ना हमारा गिरेगा नहीं। अगर इस प्रकार से हम लोग सिंचाई करते हैं, पानी भी कम लगता है, समय की भी बचत होती है और पानी का खर्च भी कम आता है। तो इस प्रकार से आप लोग को सिंचाई करनी है कि गन्ना हमारा गिरे ना। अगर दी गई जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने चहीते किसान भाइयों को शेयर करिए, जिससे कि ये जानकारी उन लोगों को भी प्राप्त हो सके और गन्ना बंधाई और गन्ना गिरने वाली अनेक प्रकार की प्रॉब्लम से बच सकें। और इस समय आप लोगों को जैसे पता है कि गन्ना सूख रहा है, यानी कि गन्ने में रेड रॉट का प्रकोप बढ़ रहा है, तो उसके लिए भी हमने एक वीडियो बना रखा है, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं उसका निवारण, उसकी पहचान और उसको आपको दूर कैसे करना है। अगर आपके पास पड़ोस के खेत में है तो उसको हम मेड़बंदी द्वारा और मतलब उसमें पूर्ण रूप से आप लोगों को जानकारी दे दी गई है, वहाँ से जाके आप लोग देख सकते हैं। इसकी भी लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल रहे हैं, देखते रहिए आप लोग। गन्ना दिखाते हैं आपको थोड़ा सा, कैमरे में पूरा आ नहीं रहा। तो यहाँ हमारा गन्ना 11 फीट का हो चुका है, इसकी लंबाई हमने कल ही जांची थी। और यहाँ पे देखिए अधिक से अधिक गन्ने निकले हुए हैं। तो सबसे बड़ी बात यह होती है, गन्ने की बंधाई करने से हमारा गन्ने की उपज भी बढ़ती है, गन्ने की मोटाई भी बढ़ती है। और गन्ने में आप लोगों को देख रहे हैं कितनी जगह मालूम, आराम से इधर से भागते चले जाइए, वापस चले आइए। चलिए वीडियो को इतना ही रखते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हाँ, पानी अगर लगाते हैं तो आपको पानी क्यारियों नालियों में ही देना है। नाली में देने से आपका पानी की बचत, समय की बचत, अनेक प्रकार की बचतें होती रहती हैं और गन्ना हमारा गिरता नहीं है। नमस्कार, जय हिंद।